हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं अपना चैनल वीजर बैस अप्रोज इस सेशन में हम लोग डिस्कूस करने वाले हैं फैक्टराइशिशन और पॉलिनोमियल ऑफ फॉर्म एक्स स्क्वाइर प्लस बी एक्स प्लस सी कौड्रिटिक ट्राइवियल हैं मारे पास और इसका हम किस तरीके से एक्टराइशिन करेंगे इसके बारे भी हम लोग इस सेशन में डिस्कूस करें वाले हैं तो जैसे मालीजिए कि इस्टेंडर्ड जो आपका फॉर्मिट है कौड्रिक ट्राइवियल का A x square plus B x plus c यह है आपका quadratic tainomial. Quadratic trinomial. देखे quadratic क्यों का रहे हैं? क्योंकि x का power 2 है. Trinomial क्योंकि इसमें देखे 1, 2, 3 term है. तो अगर हमें इस टाइप का कोई अलजबरिक एक्स्प्रेशन दिया हुआ रहे हैं और हमें तक्टराइज करना है मतलब वी हैब टू एक्स्प्रेश दिस क्वाइटिक ट्राणमेल एज प्रोड़क्ट ओफ लिनियर फैक्टर तो हम क्या करेंगे तो आप क्या करें इस तरीके से दो कौंटिटी पी और के यह और करना फटा करना है क्ईकंटर से करें मतलब गेर कर यह अनुमान करें यह तो एक सैटें तो को आप लगाईए अब कंडिशन क्या हो सकता है कि यह हो सकता है कि P और Q इस टाइप की क्वांटिटी है कि इनको अगर हम प्लस करें तो हमें B आए बी क्या है इस क्वार्डिक ट्राइंगल में B जो है कोफिसेंट ऑफ एकस है बी क्या है तो बी है आपका कोफिसेंट ऑफ एकस पहली कंडिशन यह फुल्फिल होनी चाहिए नमबर वन दूसरी कंडिशन है कि अगर हम P और Q को इल्टू करेंगे तो A और C के प्रड़क्ट में बराबर हो एक क्या है कोफिसेंट ऑफ एस स्क्वार्ड सी क्या है पॉंस्टेंट टम पर यहां पर हमको साइन का भियान देना है मतलर प्रड़क्ट ऑफ पी और Q विल भी दे सेम एल प्रड़क्ट ऑफ ए और जी साइन के रिस्पेक्ट में भी मैंग्निटूड और साइन दोनों की हम बात कर रहे हैं तो यह तो देखिए तरीका है और यह तरीका को फॉलो करते हुए हम लोग किसी भी क्वार्डिक्ट ट्रणमियल को आप फेक्ट्राइज कर सकते हूं आपको दो क्वांटिटी दी और क्यों सर्च करना है चाहे आप जिस मेंट से भी करें इस तरीके से करना है कि इस दोनों का प्लस कोफिजेंट और एक साहें और उन दोनों को इंडू करने पे ए और सी प्रड़क्ट के बराबरा है यह देखिए ठीरी की बात होगे जब तक सब्सक्रान टैरीब्त इयुक्त करें ज्यादा ज्यादा तो ये जु रहiono मेंट को बताया है अच्छे से समय was नहीं अच्छे से समझने के लिए बेटर अंडिस्टेंडिंग के लिए ब्रक्टिस को पर यह तभी तो कहा गया है न स्वाइडिस सब्सक्पल यह उतना ज्यादा पर्फेक्शन को अक्वाय करेंगे आप पर्फेक्ट होंगे तो देखी पहला क्वेस्टन है एक स्क्राइब प्लस 11 एक स्क्राइब प्लस और यह हमें इसे फेटराइब करना है के दर देखिए ब्लस एक स्क्राइब प्लस एक जगर पर यहां पर देखिए बं नाइब विके जगर में 11 यह तो यह जो अल्यविक इक्सिरिशन है यह कौदिरेट्रिक ट्राइनोमियल है इसमें कोई डाउट है नहीं है तो आप अंदाज से पी और की वापको फाइन करना है लेकिन मैं आपको एक मेथड बता रहा हूं उस मेथड को फोरो करें एक सिस्टार्ट को फिरेंट 1 है तो 1 इंटू 30 करेंगे तो पोड़क 30 होगा तो आप क्या करिए factor दिखिए factors of 30 are 30 का factor 1, 2, 3, 5, 6, 15, and 30 30 का factors बताना है मतलब इस सबी numbers जिस्टे की 30 में divide लग जाए दिखिए इसने फैदर क्या है आप easily 1 और 30 को इंटू करेंगे तो 30 आएगा 2 और 15 को इंटू करेंगे तो 30 आएगा हाँ एक चीद यहां पर चुट गया है यहां पर 5, 6 और यह दिखिए 10 में होगा 3 और 10 को इंटू करेंगे 30 हो जाएगा 5 और 6 को इंटू करेंगे 30 हो जाएगा तो इस तरीके से दो नंबर्स तो हमें मिल जाएगे जिनको इंटू करने पर 30 आएगा लेकिन ऐसा करने से एक फाई होगा सेकेंड वाला और जबकी हमें पियोगी वो दो ऐसे नंबर्स लास्तने हैं सर्च करने हैं जो कि यह दोनू कंडिशन को समय फुलफिल करें एक साथ फुलफिल करें एक साथ तो यहां पर देखिए बहु सारे नंबर्स का पर बन सकता है जिनको इंटू करने second क्या है P और Q प्लस करने पे B के बरबार है बीक इतना 11 है तो इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे 11 X के जगह पे विखेंगे 5X प्लस 6X 5X प्लस 6X 11 के साथ रहेगा 5X इंटू 6X करेंगे तो 30 X स्क्राइब जो की X स्क्राइब और 30 के पराबर है तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि यहां पे जो क्वाटिटिक ट्राइनूमियल था वह टेट्रानूमियल रिशेंज हो गया 1 2 3 तर्म था याने के 1 2 3 4 तक हो गया अब आप इंको साथ में रखिए इंको साथ में रखिए इंट दोनों में X कोमन यहां पे आप 5 लिखेंगे इंट में आप 6 कोमन लिखें तो X प्लस 5 अबłem जो हैं पेर यहां भी है तो X प्लस 5 आप कोमन ले लिखें दूसरा factor x plus 6 तो इस तरीके से हम लोगों ने क्वार्नेटिक ट्राइडुमियल x-square plus element x plus 20 को एकस्पेस कर दिया as a product of two linear factor first linear factor is x plus 5 and another is x plus 6 तो बच्चों आम लोग करते हैं next question तो बच्चों जो next question हमारे पास है x square plus 6x minus 27 आप compare करिए A के जगह पे 1 है B के जगह पे 6 है C के जगह पे minus 27 है 1 into 27 कर लिजिए तो 27 आएगा तो आप क्या करिए factor लिखिए factors of 27 are तो 27 के सभी factors लिखिए तो 1, 3, 9 और 27 1, 3, 9, 27 से भी 27 में divide लगेगा तो यह से भी factors है 1, 27 को इंटू करेंगे 27 आएगा 3, 9 को इंटू करेंगे तो 27 तो 27 आएगा middle term 6 है तो हमें simultaneously दोनों condition satisfy होना जाहिए P plus Q is equal to D आएगा जाहिए और P into Q बलागा एजी आएगा हमें यहां पे दो ऐसे numbers की तलास करनी है जिनको इंटू करने पे 27 आता है 1 into minus 27 minus 27 आएगा जो की क्या है यह आपका negative है मतलब AC negative है तो P into Q भी negative होना चाहिए तो देखिए दो quantity का product negative आ रहा है इसका मतलब उसमें से एक positive होगा और एक negative होगा तो यहां पे 3 और 9 में से कोई एक positive होगा दूसरा negative होगा अब यह सवाल उखता है कि कौन positive होगा कौन negative होगा यह यहां के sign से बता चलेगा 6 के पहले क्या sign है plus sign है हमें plus 6 लाना है तो 3 और 9 में जो number greater होगा उसका sign positive लेंगे क्योंकि हमें दोनों का difference लेना है 9 और 6 का difference लेना है जिससे कि हम plus 6 आ है तो हम लोग क्या प्रेंगे x square ऐसे लिए दिया और 9 x लिख दिया और minus 3 9 कैसे है 9 3 यहां दिया आ है 9 और 3 9 कैसे हैं plus रखा 9 x minus 3 x 6 दिख आ जाएगा 9 x into minus 3 x करेंगे plus into minus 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 27 x square x square into minus 27 minus 27 x square ठीक है मतलग यहां पे देखिए इसमें से एक p होजाएगा और एक q होजाएगा तो p अगर आप लेते हैं minus 3 यह आपका plus 9 हो जाएगा तो minus 3 plus 9 करेगे तो आपका 6 आजाएगा और minus 3 into 9 करेगे तो आपका minus 27 दिख लाएगा अब क्या करिए इन दोनों में आप x common ले लिए यहां negative यहां negative minus common ले लिए तो फिर ब्रेकेट में जाने पे sign change हो जाएगा तो x plus 9 और x minus 3 तो इस तरीके से यह जो हमारे पस quadratic tridomial था उसका factor एक है आपका x plus 9 और दूसका है x minus 3 और यह दोनों का दोनों linear factor है एक बात और बच्चों अगर हमारा answer सही है तो हम check भी कर सकते हैं अगर हम इसे multiply करेंगे तो हमें वापस यह ही मिलेगा the equation is writing the given algebraic equation as a product product के रुप में लिखना है तो बच्चों हम लोग करते है next question तो बच्चों हमारे पास जो next question है इस तरीके से है x square minus 5 x minus 24 आप compare करिए तो आप देख रहे हैं कि a की value 1 है और b की value minus 5 है और c है आपका minus 24 है आप a into c नी का लिए 1 into minus 24 तो यह आपका जाएगा minus 24 जो की क्या है negative है इसका मतलब पी और q दो नंबर्स जो हम लोग सर्च करने वाले हैं उन में से एक positive होगा और एक negative होगा ऐसा मैं क्यों कर रहा हूं क्योंकि b into q negative आना चाहिए तो पी into q negative ग्यों आना चाहिए क्योंकि ac हमें negative आ रहा है तो दो negative नंबर अगर होगे तो उनका product positive आएगा दो positive होगे तभी product positive आएगा लेकिन एक negative और एक positive होगा तभी उनका product negative आएगा इसलिए मैं कह रहा हूं कि पी और q में से एक positive होगा और एक negative होगा अब कौन positive होगा कौन negative होगा यह तो यहां सिस्मन आएगा यहां 1 और यहां से केवाद 24 लिखे तो 1 into 24 24 हो जाएगा तो आप क्यादर यह factor लिखे है factors of 24 are तो 1 2 3 4 6 और आपका 8 इसके बाद आपका 12 और यह आपका 24 1 into 24 करेंगे 24 आएगा 2 into 12 करेंगे 24 आएगा 3 into 8 करेंगे 24 आएगा और यह देखे 6 into 4 करेंगे तब भी 24 आएगा तो हमारे पास दो numbers की जो possibilities है किनकी किनकी है 1 24 2 12 3 8 4 6 यह condition इसके बाद है क्योंकी product क्या है आपका 24 है तो साइन की बात करेंगा तो साइन की बात करते समय हमें सब्सक्राइब दोनों condition को fulfill कराना है तो आप देखिए हमीं क्या लाना है माइनस 5 लाना है माइनस 5 तो अच्छा ऐसे भी positive नेगेटिव होना चाहिए क्योंकि देखिए माइनस 5 लाना है हमें तो 3 और यह यह देखिए 3 और 8 देखिए यह थोड़ा पर सुर्थना पड़ेगा यह देखिए इन दोनों के बारे में क्या ख्यार है 3 और 8 का difference कितना आएगा तो माइनस 5 आएगा माइनस और यह 5 तो 3 का साइन और 8 का साइन कौन सा positive लेंगे कौन सा negative लेंगे तो देखिए 3 और 8 का difference तो 5 आना है उसमें कोई दिक्कत नहीं है तो 3 और 8 में बड़ा कौन है तो 8 का साइन क्या लेंगे negative लेंगे मैं यहां की basis पर बता रहा हूं कि 5 परसंट negative है तो 3 लेंगे positive 8 लेंगे negative अब यहां से दुबाबर चेक करेंगे माइनस 5 आजागे 3 एक्स इंटू माइनस 8 करेंगे तो माइनस 24 एक्स इसवार है जो की एक्स स्क्वार इंटू माइनस 24 के परड़क्ट के बड़ाबर है और यह देखिए, माइनस 24 यहां था quadratic, trinomial यहां ओगया, tetranomial अब देखिए इन दोनों में x कॉमन तो x प्लेस 3 यहां भी negative, यहां भी negative 3-8 common तो X plus 3 अब देंखे X plus 3 यहां भी है और तो फिर ग्यां बचेगा X और यह minus 3 X plus 3 यहां भी था यहां भी था हमने common ले लिया थी X बचा और यह 8 बचा तो हम देख रहे हैं कि X square minus 5X minus 24 can be written as the product of X plus 3 and X minus 3 और यही जो है आपके factors हो गए अगर दोनों को दोनों factors क्या है? linear factor है तो friends इस तरीके से हम लोग इस session में Factorization of Quadratic Trinomial के बारे में डिसकूस किया है हमें उमीद है यह session आपके लिए useful होगा तो बिलते हैं next session में एक अच्छे concept को साथ thanks for watching